नमस्कार, मैं हूँ चंद्रकांता राजपुरोहित। आप सभी का एक बार फिर स्वागत है आपके अपने YouTube channel C K R kitchen में। तो आइए आज हम बनाते हैं व्रत स्पेशल फलाहारी शकरकंदी की खीर, जो कि एकदम फाइबर से भरपूर और हेल्दी टेस्टी होती है। तो अब तक अगर आपने cooking channel C K R kitchen को सब्सक्राइब करके बेल आइकन अगर आपने नहीं दबाया तो प्लीज़ तुरंत कर लें, ताकि नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुँचते रहें। तो यहाँ पे हमने ये 250 ग्राम शकरकंदी ले ली है। तो इन दिनों शकरकंदी आनी शुरू हो गई है और ये हेल्थ के लिए काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है। तो इसको हमने धो लिया था और इसका जो छिलका है वो पतला पतला सा हम निकाल देंगे ऊपर से और इसको दोबारा से अच्छे से हम धो लेंगे, क्योंकि ये मिट्टी में होती है तो इसमें काफ़ी ज़्यादा मिट्टी लगी होती है इसके ऊपर, तो इसको साफ़ तरीके से धोना ज़रूरी है। अब इसको हम, ये ग्रेटर है उससे हम थोड़े बड़े साइज़ का ग्रेटर है, मीडियम साइज़ से भी आप कर सकते हैं, उससे इस तरीके से इसको कद्दूकस कर लेंगे हम। मैंने अपने YouTube channel C K R kitchen पर शकरकंदी का हलवा, शकरकंदी की सब्जी और भी रेसिपीज़ को अपलोड किया हुआ है, तो एक बार जाके विज़िट ज़रूर करें। अभी देखिए जो छोटा हिस्सा बच जाता है जिसको हम ग्रेट नहीं कर पाते हैं, तो पतला पतला आप इसको चाकू से कट कर लें। ये सारी शकरकंदी को हमने कद्दूकस कर लिया है। अब या तो कोई मोटे तले का बर्तन लें या फिर नॉन स्टिक बर्तन लें। मैंने नॉन स्टिक पैन लिया है, उसमें दो छोटे चम्मच देसी घी डाल देंगे हम। और देसी घी में शकरकंदी को हमें थोड़ा सा भुनना है, जब तक कि थोड़ा सा ड्राई ना हो जाए, इसका कलर चेंज ना हो जाए। तो ये सारी हमने ग्रेट की हुई शकरकंदी ऐड कर दी पैन में। अब मीडियम फ्लेम पर लगातार थोड़ा चलाते हुए इसको भुन लेंगे हम। तो जैसे जैसे ये भुनेगी इसका कलर चेंज होता जाएगा और बहुत ही अच्छी सी खुशबू आनी शुरू हो जाएगी। तो ये रेसिपी बहुत ही फटाफट बन जाती है, लास्ट इसमें 20 मिनट से ज़्यादा नहीं लगता है और बहुत ही आसान है और फलाहारी रेसिपी है। तो किसी भी व्रत में नवरात्रे आ रहे हैं आगे, तो आप फलाहार के तौर पे इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। भगवान को प्रसाद के तौर पे भोग लगाया जा सकता है। ये देखिए शकरकंदी का कलर चेंज हो गया, बहुत अच्छी खुशबू आने लगी है और ड्राई हो गई है। अब इसमें डाल देंगे एक लीटर फुल क्रीम मिल्क। दूध पहले हमने गर्म किया हुआ था, तो ये दूध इसमें ऐड कर देते हैं। अगर आपके पास कच्चा हो तो फिर उसे गर्म कर लें साइड में और गर्म करके इसमें मिला लें।
एक लीटर दूध में 250 ग्राम शकरकंदी एकदम बराबर होती है। अब इसको अच्छे से थोड़ा मिक्स कर लेंगे कि शकरकंदी अच्छे से दूध में मिक्स हो जाए और थोड़ा चलाते रहेंगे उबाल आने तक। अब इसको 10 से 15 minute slow to medium flame पर हमको पकाना है कि शकरकंदी और दूध एकदम एकदम आपस में मिक्स हो जाएँ। बीच बीच में चलाते रहें ताकि जो खीर है वो तले में चिपके नहीं। कि उबाल आ गया है खीर में तब बिल्कुल स्लो कर लेंगे हम और स्लो फ्लेम पर इसको धीमे धीमे पकने देंगे। तो खीर जब धीमी धीमे आँच में पकती है तो उसमें एक अलग ही खुशबू और टेस्ट आ जाता है। और जो साइड में ये दूध लग जाता है उसको हम कुरेद कर दूध में मिक्स करते जाएँगे खीर में। इससे खीर एकदम लच्छेदार और गाढ़ी बनेगी, एकदम क्रीमी रबड़ी की तरह। तो मैंने अपने यूट्यूब चैनल पर कई तरह की खीर की रेसिपीज़ अपलोड की हुई है, जैसे कि गाजर की खीर, ड्राई फ्रूट खीर, मखाना खीर, बनाना खीर, एप्पल खीर, बासुंदी और भी बहुत सारी। तो एक बार जाके विज़िट ज़रूर करें यूट्यूब पर सर्च करके CKR Kitchen और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाएँ। तो जब तक ये खीर अच्छे से गाढ़ी ना हो जाए, दूध और ये जो शकरकंदी आपस में मिक्स ना हो जाए, तब तक इसको पकाना है। ये देखिए थोड़ा सा मैं इसको हिलाते वक्त हल्का सा इसको मैश कर रही हूँ ताकि खीर में गाढ़ापन आए। तो ये लगभग खीर हमारी 90 परसेंट पक गई है। तो अब इसको, इसमें हम डाल देंगे ये सूखा खोपरा है जिसको एकदम छोटा छोटा पतला पतला हमने कट कर रखा है स्लाइस में, तो वो ऐड कर देंगे। बहुत अच्छा टेस्ट देता है और हेल्थ के लिए भी अच्छा होता है। इसको भी मिला देते हैं और दो तीन मिनट फिर पकने देंगे। खीर भी पकती जाएगी और ये नारियल भी सॉफ्ट हो जाएगा। ये देखिए दो तीन मिनट हो गए हैं। खीर में बहुत ही अच्छा गाढ़ापन आ गया। तो अब थोड़ा सा चेक कर लेते हैं। ये देखिए शकरकंदी बिल्कुल मैश हो रही है, यानी कि हंड्रेड परसेंट कुक हो गई है बिल्कुल। और एकदम दूध और शकरकंदी भी आपस में मिक्स हो गए हैं, तो खीर हमारी अच्छे से पक गई है। अब डाल देते हैं थोड़े काजू और बादाम, एकदम छोटे छोटे पतले स्लाइस कट किए हुए हमने, और मिक्स करके इसको भी एक मिनट पका लेते हैं ताकि ये भी ड्राई फ्रूट हमारे सॉफ्ट हो जाएँ थोड़े।
तो ये देखो, एक मिनट हमने पका लिया था तो अब इसमें डाल देते हैं हम चीनी। तो यहाँ पे शकरकंदी का टेस्ट मीठा होता है तो मैंने तीन टेबल स्पून के करीब, तीन से चार टेबल स्पून के करीब मैंने इसके अंदर चीनी डाली है। तो आप जितना मीठा खाते हैं उसके हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। और इसको थोड़ा मिक्स करते हुए पकाएँगे कि चीनी हमारे अच्छे से मेल्ट हो जाए तब तक। और चीनी मेल्ट होने के बाद में एक दो मिनट और पका लेंगे ताकि जो चीनी का कच्चापन है वो निकल जाए। और जो भी साइड में लग रहा है दूध उसको हम निकालते जाएँगे और दूध में मिक्स करते जाएँगे। ये देखिए, खीर हमारी बनके रेडी है। चीनी डालने के बाद में एक से दो मिनट हमने इसको पका लिया था। तो अभी ठंडी होने के बाद और गाढ़ी हो जाती है, इसलिए अब बहुत ज़्यादा गाढ़ी नहीं करेंगे। गैस हमने बंद कर दिया है। और अब डाल देंगे इसमें हम लास्ट में इलायची पाउडर और थोड़ी किशमिश। किशमिश को हमने अच्छे से धो लिया है। तो लास्ट में डालें किशमिश, इसकी वजह से कई बार दूध फट जाता है, इसमें हल्की सी खटास होती है। और अब डाल देंगे इसमें इलायची पाउडर, दरदरा कुटा हुआ। और इसको मिक्स कर लेंगे हम। तो खीर काफ़ी गर्म है तो इस स्टेज पर इसको हम ढक के रख देंगे तो किशमिश हमारी अच्छे से फूल जाएगी। ये हमने इसमें मिक्स कर लिया इलायची को भी। तो अब इसको रूम टेम्परेचर पर ठंडा कर लेंगे और फिर इसको थोड़ी देर फ्रीज में ठंडा कर लेंगे। ठंडी खीर खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। ये देखिए, ठंडी होने के बाद ये और ज़्यादा क्रीमी हो गई है। तो एकदम रबड़ी जैसी गाढ़ी और क्रीमी शानदार ये शकरकंदी की व्रत स्पेशल फलाहारी खीर बनके तैयार है तो सर्व कर देते हैं। तो देखिए जो इसका टेक्सचर है वो कितना लाजवाब है। जिसे भी आप खिलाएँगे ना तो बिल्कुल आपकी तारीफ़ करने से अपने आप को रोक नहीं पाएगा और ये आप बार बार बनाने पे मजबूर हो जाएँगे, इतनी ज़्यादा ही टेस्टी है। और इसमें फाइबर काफ़ी ज़्यादा होता है शकरकंदी में तो ये हमारे पेट के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है कॉन्स्टिपेशन में। और इसकी तासीर भी अच्छी होती है, यानी हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा ये फ़ायदेमंद है।
तो ये हमारी शकरकंदी की खीर बनके रेडी है। तो रेसिपी को एक बार ट्राई ज़रूर करें, कमेंट करें, लाइक करें, शेयर करें। फिर मिलेंगे नई रेसिपी के साथ।